Hello trader, good morning all of you, welcome to our YouTube channel Discus of Trading. तो आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा बेसिक टू एडवांस लेवल के कोर्स का, वो वीडियो आज थर्ड वीडियो रहने वाली है। तो इसमें हम टेक्निकल एनालिसिस के बारे में देखेंगे, टेक्निकल एनालिसिस क्यों हमें ज़रूरी है और कैसे करते हैं। तो जैसा कि आपको पता है, मैंने फंडामेंटल एनालिसिस में फंडामेंटल एनालिसिस के बारे में बताया है पिछली वीडियो में। तो इसमें क्या होता है, हमें ट्रेडिंग करने के लिए तो ये होता है टेक्निकल एनालिसिस, ठीक है, टेक्निकल एनालिसिस। और ये फंडामेंटल जो होता है, फंडामेंटल एनालिसिस, ये क्यों करते हैं, ये करते हैं इन्वेस्टिंग के लिए, जब हमें लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट करना हो, ठीक है। ये टॉपिक हमारा कल हमने कवर कर लिया था, इसकी वीडियो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा लिंक, ठीक है। अभी टेक्निकल एनालिसिस क्यों करते हैं, क्योंकि ट्रेडिंग जो होती है, ट्रेडिंग करने के लिए, ट्रेडिंग करने के लिए टेक्निकल एनालिसिस की जाती है, ठीक है। अभी ट्रेडिंग कौन कौन कितने प्रकार की होती है, एक होती है इंट्राडे ट्रेडिंग, ठीक है, इंट्राडे ट्रेडिंग। दूसरी होती है स्विंग ट्रेडिंग, थर्ड होता है F and O, future and option trading. तो ये जो हम ट्रेडिंग करते हैं हमारी, ये हम कैसे करते हैं, ये हम चार्ट रीड करके ट्रेडिंग की जाती है, चार्ट रीड करके ट्रेडिंग की जाती है। चार्ट रीड जो करते हैं, चार्ट रीड करने को ही हम टेक्निकल एनालिसिस बोलते हैं, ठीक है। चार्ट रीड करने को हम टेक्निकल एनालिसिस बोलेंगे। और अभी टेक्निकल एनालिसिस में होता क्या क्या है वो देखते हैं। चार्ट रीड करने का क्या तरीका है, जो ये हमारे जो कैंडल्स हैं, ये मतलब इसमें क्या होता है कि जो हमारा इसमें जो भी पैटर्न बनता है चार्ट पे, ठीक है, जैसे ये पैटर्न यहाँ से ये मार्केट ये बना था, तो ये सब एक पैटर्न बनता है। तो इसमें होता है हिस्ट्री रिपीट होती रहती है, जो पास्ट में बना था वही यहाँ पे आके दोबारा वही फॉर्मेशन होगी, तो उस तरह ही काम करेगा। ये एक लॉजिक होता है इसमें, history repeat itself, past history, ठीक है। और technical analysis plus price action, ठीक है। प्राइस एक्शन को देख के, प्राइस एक्शन का मतलब है ये कैंडल जो बनी है इतनी हमारी, ये जो टाइम फ्रेम रहेगा इतने टाइम में कैंडल का तो जो प्राइस था उसका क्या एक्शन रहा, क्या मूवमेंट रही है, उसको हम बोलते हैं प्राइस एक्शन, ठीक है। तो फर्स्ट देखेंगे हम cyclo candle of psychology, candle की साइकोलॉजी, ग्रीन और रेड बनती है, इनके पीछे बायर और सेलर की क्या साइकोलॉजी होती है वो देखेंगे।
तो ये देखो, ये हमने दो कैंडल बनाई हुई हैं, एक रेड है, एक ग्रीन है, ठीक है। तो ये इनके पीछे की साइकोलॉजी क्या होती है जब ये रेड बनती है, इसके पीछे क्या साइकोलॉजी होती है बायर सेलर की, या ये जो ग्रीन बनती है, तो वो देखते हैं। पहले तो हम ये कैंडल्स होती हैं, इनका पार्ट देखते हैं। ये कैंडल हाई, ठीक है, और फिर ये नीचे होता है जो हमारा, ये होता है कैंडल लो। ऐसे ही सेम इसमें बनेगा, जो हमारी ग्रीन कैंडल है, ये हो गया हमारा कैंडल हाई और ये हो गया हमारा कैंडल लो। ये इसके बाद है, ये जो ये जो ऊपर ये डंडी सी निकली हुई है, इसको हम बोलते हैं विक्स, कैंडल विक्स या शैडो, ठीक है। और ये होती है हमारी बॉडी कैंडल की, इसमें भी ऐसे ही सेम है, ये बॉडी रहेगी, ये हमारी विक्स रहेगी, ठीक है। अभी ग्रीन और रेड कैंडल का जो डिफरेंस है मेनली वो क्या होता है, क्योंकि जो रेड कैंडल की जो ओपन होता है प्राइस वो होता है यहाँ पे, ठीक है, ये ओपनिंग प्राइस है और ये है हमारा क्लोजिंग प्राइस, मतलब इस प्राइस पे मार्केट क्लोज हुआ। फ़र्क यही है कि रेड रेड कैंडल का जो प्राइस है वो ऊपर ओपन होता है तो नीचे की साइड आता है, और ग्रीन कैंडल का जो प्राइस है वो ओपन होता है हमारा नीचे और क्लोज होता है ऊपर, ठीक है। मतलब ओपनिंग प्राइस है ऊपर की साइड जब प्राइस क्लोज होगा तो हमारी ग्रीन कैंडल बनेगी, और ओपनिंग प्राइस नीचे की साइड जब प्राइस हमारा जाके क्लोज होती है कैंडल तो वो ग्रीन रेड कैंडल बनेगी। अब ये बनती कैसे है वो मैं आपको एक बार समझा देता हूँ, देखते हैं। अभी इतना हो गया। अभी इसमें देखो हम, ये है कैंडल यहाँ से ओपन होती है, कैसे बनती है मैं ये आपको बताता हूँ। जैसे स्टार्टिंग का प्राइस यहाँ पे इसका ओपन हुआ, बिल्कुल यहाँ पे इसका कोई कलर नहीं है, ये ऊपर भी गई होगी। जब यहाँ से मार्केट का जो प्राइस ओपन हुआ तो बायर को लगा कि हाँ अच्छा प्राइस है, यहाँ से मार्केट अप जा सकती है, तो मार्केट थोड़ा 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 करके अप साइड जाती है, अप साइड जाती है तब ग्रीन बनता है, ठीक है, ये रेड बन रहा है तो ग्रीन बनता है वो। तो जब इस लेवल पे आती है तो यहाँ से सेलर को लगता है कि ये अभी प्राइस मार्केट इससे ऊपर नहीं जा सकती, हमारा सेलिंग करने का अच्छा खासा जोन है ये, तो मार्केट वापस नीचे आने लगती है और सेलर इसको धकेल देते हैं। मतलब बायर के कंपैरिजन में सेलर का ज़्यादा डोमिनेशन होता है और मार्केट नीचे की साइड अपने ओपनिंग प्राइस से भी नीचे की साइड मार्केट आती है।
और बिल्कुल यहाँ तक आती है तो कैंडल, ये कैंडल का लो हो गया। यहाँ से थोड़े बायर एक्टिवेट होते हैं या जो ऊपर से जिसने बाई किया था, सेल किया था, वो अपना प्रॉफिट बुक करते हैं तो मार्केट थोड़ा और ऊपर जाके यहाँ पे कैंडल क्लोजिंग दे देती है और ये रेड कैंडल की फॉर्मेशन हो जाती है। ठीक है तो ये जो हमारा था ये कैंडल का लो हो गया, ये कैंडल का हाई हो गया, ये ओपनिंग प्राइस, ये लो प्राइस, ये कैंडल की बॉडी। ग्रीन कैंडल का क्या है, ग्रीन कैंडल में क्या होता है कि मार्केट का प्राइस यहाँ से ओपन होता है, ठीक है। जब ओपन होता है उस टाइम पे कोई कलर नहीं होता। अभी थोड़ा सा मतलब यहाँ पे सेलर एक्टिवेट होते हैं, सेलर एक्टिवेट होने के बाद सेलर को लगता है कि प्राइस ऐसा है कि यहाँ से मार्केट और नीचे जा सकती है, तो बायर के कंपैरिजन में सेलर ज़्यादा होते हैं, तो इस वजह से कैंडल को नीचे की साइड लेके आते हैं। तो इसका जब ग्रीन ग्रीन कलर बनेगा, ठीक है, नहीं रेड कलर बनेगा सॉरी, तो ये मार्केट यहाँ तक आती है। यहाँ तक आने के बाद बायर को क्या लगता है कि हाँ ये भी अच्छी खासे प्राइस पे आ चुकी है, अब हमें इसे बाई करना चाहिए। तो यहाँ से पुश करते हैं, सेलर के कंपैरिजन में बायर ज़्यादा हो जाते हैं, तो कैंडल को वापस अपने जो ओपनिंग प्राइस है वहाँ से वापस ले जाके अप साइड ले जाते हैं मार्केट को, और इतना ऊपर लेके जाते हैं, ये कैंडल हाई लगा देती है। यहाँ से थोड़ा सेलर एक्टिवेट होते हैं और कुछ बायर हैं वो एग्जिट होते हैं मार्केट से, तो मार्केट जो हमारा प्राइस है वो थोड़ा डाउन आता है और यहाँ पे आके क्लोज कर देता है। तो ये ग्रीन कैंडल बन गई, क्योंकि यहाँ का ओपनिंग प्राइस है, जो क्लोजिंग प्राइस है वो अप साइड है, ऊपर की साइड है, वो कहीं भी होगा, यहाँ यहाँ यहाँ, तो वो ग्रीन कैंडल ही बनेगी। और इसमें अगर प्राइस ओपनिंग प्राइस नीचे की साइड से यहाँ पे हो, चाहे यहाँ यहाँ कहीं पे भी हो, नीचे की साइड होगा तो वो रेड कैंडल ही बनेगी। ठीक है, ये हमारी कैंडल के पीछे की साइकोलॉजी होती है बायर और सेलर की। ठीक है, अभी इनके टाइप्स भी होते हैं, कैंडल बुलिश बायर की अलग कैंडल होती हैं, बुलिश और बियरिश कैंडल होती हैं। ठीक है, तो वो हम कैंडल का पार्ट अभी अलग से कल स्टार्ट करेंगे, अभी वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी, तो इसलिए आज के लिए इतना ही काफ़ी। कैंडल की साइकोलॉजी के बारे में बताया, कल हमारा टाइप्स ऑफ कैंडल्स के बारे में रहेगा। Thank you all of you. Video अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो है हमारी टाइप्स ऑफ कैंडल।